खरगोन जिले में रेल्वे लाईन को लेकर शासन प्रशासन स्तर पर कई दावे भुनाए गए, लेकिन नतीजा कुछ नहीं निकला। ऐसे में ताप्ती नर्मदा रेलवे संगठन ने मोर्चा खोल दिया है और दो माह बाद एक लाख लोगों के साथ धरना प्रदर्शन करने की बात कही है।
बताया जा रहा है कि खंडवा धार रेलवे लाइन को स्वीकृति दी गई थी, लेकिन बजट के बाहर होने से निरस्त कर दी गई। इसी बीच संगठन ने खंडवा अलीराजपुर रेलवे लाइन का अनुसंधान करके रेलवे लाइन की मांग की। इस दौरान संगठन के रिटायर्ड इंजीनियर राधेश्याम पाटीदार ने बताया कि बजट के आधार पर उनका अनुसंधान सही है और सरकार ने मांग नहीं मानी तो आगामी समय में एबी रोड पर धरना आंदोलन करेंगे। खरगोन से ब्यूरो की रिपोर्ट।
ये यहाँ से जो हमारा खंडवा से पहले देशगांव की तरफ जो लाइन आ रही थी उसको हमने इंदौर की तरफ जो रेलवे लाइन जा रही है खंडवा से, तो ये सेजला खंडवा से हमने यहाँ से इसको टेकअप किया है। तो देशगांव और देशगांव के आगे जो है हमारा नेशनल स्टेट हाईवे जो है उसके पैरेलल हम इसको आगे बढ़ाते हुए भिकनगांव तक लाए हैं। भिकनगांव से ये घुघरिया खेड़ी स्टेशन यहाँ पे रखा है और खरगोन होते हुए ये रेल मार्ग आगे अपने अलग अलग स्टेशनों से होते हुए जुलवानिया और जुलवानिया में जो है इंदौर से मनमाड़ की तरफ जो अभी निर्माणाधीन मार्ग है उसको हम यहाँ क्रॉस करेंगे। और इसको क्रॉस करने के बाद में ये हमारा जो मार्ग है ये राजपुर और राजपुर से अंजड़ होते हुए बड़वानी तक जाएगा। बड़वानी से ये मांडवी और सिंघाना तक जाएगा। ये सिंघाना से हमने इस मार्ग को टर्न करने का प्रयास किया। ये पहले धार जा रही थी तो धार से फिर होके ये अलीराजपुर जाएगा, तो ये मार्ग भी लंबा पड़ेगा और घुमावदार है। साथ ही इसमें नौ किलोमीटर की टनल है। विंध्याचल पर्वत होने के कारण इस मार्ग में कटिंग फीलिंग भी ज़्यादा है और सबसे ज़्यादा जो लागत बढ़ रही है जिसकी वजह से आज सत्तर साल से प्रोजेक्ट फेल हो रहा है, वो यही विंध्याचल पर्वत में टनल और कटिंग फीलिंग ज़्यादा होने के कारण फेल हो रहा है। इसलिए हमने इसको जो है कुक्षी और कुक्षी से नानपुर और नानपुर से हमने इसको अलीराजपुर को जोड़ा है। तो इस मार्ग पे कोई टनल या कोई पहाड़ी या ऐसा कोई मार्ग नहीं है जिससे हमारा रेलवे का जो बजट है वो बढ़े। हमारा जो एक सामान्य बजट होता है उस उस एक गुणा भाग में ये रेलवे ट्रैक आ जाएगा। और हमने इस पे चूंकि पहले जो रिपोर्ट में दिखाया गया है आठ नौ के सर्वे में कि इस पे रेल लाइन में सवारियां कम है और उद्योग नहीं होने के कारण मालवाहक गाड़ियां भी नहीं चल सकेगी, इसलिए इसमें हमने विचार करके इसको अलीराजपुर से बड़ौदा की तरफ जोड़ने का प्रयास किया है। अलीराजपुर इसलिए कि इंदौर से धार और धार से अलीराजपुर के तरफ ये निर्माणाधीन मार्ग है और इस बड़ौदा के माध्यम से हम लोग सीधे खंडवा जुलवानिया खंडवा और खंडवा से हम आगे बैतूल होते हुए नागपुर की तरफ आगे बढ़ जाएंगे। अभी खंडवा से नागपुर जो रेल लाइन है वो मार्ग भी निर्माणाधीन होने से भविष्य में बड़ौदा से वाया बड़वानी, जुलवानिया, खरगोन और खंडवा हो।
हम लोग खंड खंडवा सेजला से अलीराजपुर के लिए मांग कर रहे हैं। पूर्व में ये खंडवा से धार के लिए थी दो सौ साठ किलोमीटर की, इसकी लागत हो ज़्यादा होने से ये रेलवे जो लाइन है ये सेंट्रल गवर्नमेंट ने निरस्त कर दी थी। फिर पुनः सर्वे आठ नौ में जब इसका हुआ और उसका जो एस्टिमेशन हुआ उसका हमने तुलना तुलनात्मक अध्ययन करके ये निकाला कि हमको को सेजला खंडवा से जो अलीराजपुर के लिए जा रही वो लाइन सस्ती पड़ेगी और इसको सरकार इसको स्वीकृति करने में कोई आपत्ति नहीं आएगी।
क्या इसके लिए क्या मतलब तैयारियां चल रही है आपकी? पिछली बार भी आंदोलन किया था आपने,
अभी हमारा खरगोन जिलों में चार धरना आंदोलन हो चुके हैं, अभी बड़वानी जिलों में प्रस्तावित है और उसके बाद हमारे अध्यक्ष महोदय ने घोषणा की है कि जुलवानिया में एक लाख लोगों के साथ हम धरना फरवरी बारह फरवरी को हम लोग करेंगे, ऐसा हमने समिति में प्रस्ताव पास किया है।
क्या नाम लिखते आप?
इंजीनियर राधेश्याम पाटीदार, कार्यकारी अध्यक्ष।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।